फिमेल पेशेंट्स में UTI, Urinary Tracking Infection बहुत common complaint रहती है ऐसे में फिमेल पेशेंट्स को बार-बार पेशाब हो जाती है अनकंट्रोल मिक्चुरेशन रहता है, बर्निंग सेसेशन रहता है और सिभीर इचिंग भी रहती है और ऐसे पेशेंट्स में lower abdominal pain भी रहता है टीनेजर्स में भी ये बहुत common complaint रहती है लेकिन ये अगर बार-बार हो जाए और chronic है बहुत दिनों से सालों से आपको ये complaint हो रही है तो आपको इसको दाबड़तु ट्रेटमेंट करनी चाहिए क्योंकि इसमें PCOD या फिर uterine fibroids बहुत common रहते हैं तो इसमें USG sonography करके ultrasound करके ये देखा जाता है कि uterus में अंदर कुछ problem तो नहीं है उसके बाद ऐसे पेशेंट्स को तुरंत relief के लिए herbal medicines दिये जाते हैं और vaginal lip भी दिये आचाता है एब्डोमेन पे लगाने के लिए abdominal packs दिये जाते हैं और chronic complaint हो और results नहीं आ रहे हो तो ऐसे patient में पंचकर्म करना बहुत ज़रूरी रहता है क्योंकि इसमें white discharge की complaint बहुत common रहती है और severe white discharge में backache और abdominal pain और depression, anxiety, stress female patients में common रहती है ऐसे patient में नस्टम्स नेनाव स्वधम के बाद किया जाता है और medicated enema दिया जाता है काड़े का और oil का या फिर दूद का जिससे तुरंधी UTI में relief हो जाता है और ऐसे patient permanently cure हो जाते है